नमस्कार राजिसवा टीवी के कारिकरम किताब में आपका स्वागत है मैं हूँ पुर्शोतम अगरवाल और एक बार फिर से हम लोग श्विमला में हैं एक बहुती महत्वूर्ण कवी के बारे में बात करने के लिए आज हम बात करने जा रहे हैं करनल की कवी अक्का महादेवी के बारे में इनका समय बार्वी सदी का समय है और यह भक्ती की कवी मानी जाती है और जैसा के हम सब जानते हैं किसी भी भारतिये भास्वा की कल्पना भक्ती साहित्य के बिना नहीं की जाती सभी आधनिक भारती के भासवाएं आरम भी होती हैं भक्ती के साहित्ति से हम चंडी दास के बिना बांगला की, कबीर के बिना हिंदी की, तुकाराम के बिना मराथी की कल्पना नहीं कर सकते और ठीक इसी तर है हमक्का महादेवी और बासवन्ना के बिना कर्णल की कल्पना नहीं कर सकते भगवान शिव की अटूद भक्त अक्का महादेवी का ये वचन शिव के प्रती उनके समर्पन से उत्प्रोत है जिस तरह मीरा भाई क्रिश्ण को अपना अलोकिक पती मानती थी उसी तरह बारमी सदी की कन्नर भक्त का वियत्री अक्का महादेवी ने शिव को अपना अलोकिक पती माना ठीक मीरा बाई की ही तर है अक्का ने अलोकिक दामपत्य की कल्पना और काविरचना भी की अक्का महादेवी के लोकिक पती ने उनका अपमान किया और घर से निकालते समय कपड़े भी छोड़ कर जाने को कहा तो उन्होंने सदा के लिए वस्तर त्याग दिये ये त्याग उनके जीवन और रचना में एक मूल भूत साहस की सूचना देता है शिमोगा जिले के उतुताडी नगर में जन्मी अक्का महादेवी का कन्नर भाषा और संस्कृति के विकास में अद्वतिय योगदान है वील शेव विचार और उससे जुड़ी सामाजिक संस्थाओं जैसे की अनुभव मंडपम के विचार में अक्का महादेवी के वचनों और व्यवहारों ने बड़ी भूमी का निभाई भक्ति काव्य सभी आधुनिक भारतिय भाषाओं में केंद्रिय इस्थान रखता है आज जिस रूप में हम इन भाषाओं को जानते हैं उस रूप में इन्हें लाने वाले भक्त कवी ही थे कविता में भक्त होना निजी जीवन में किसी देवी देवता की उपासना करने से अलग चीज है किसी देवी या देवता में आस्ता रखने वाला व्यक्ति भक्त की सम्वेदना में कविता भी लिखे ये जरूरी नहीं अग्रणी भक्ति कवी लगभक सभी भाशाओं में 12-16 सदी के बीच सक्रियत है सदीया गुजर जाने पर भी ये कवी अपनी अपनी भाशाओं में जन साधारण के इस्मृति में आज भी जीवित है सभी भक्त कवीयों की तरह अक्का महादेवी की कविता भी एक ही साथ राग विराग और भीतर बाहर की कविताएं है उसमें समाज पर टिपडिया है एक इस्तुरी की चेतना से पूछे गए सवाल है और अपने एन आंतरिक अनुभों का अवसाद और उल्लास भी है अक्का महादेवी का निधन कम उम्र में ही हो गया था लेकिन इतने कम समय में ही उन्होंने शिव और उनके प्रती अपनी भक्ति के बारे में सैक्णों वचन और खोपसूरत कविताएं लिखी हाला कि ये खेत का विशे है और भारती भाशों के बीच समवात की कमी का सुचक भी कि अक्का महादेवी की रचनाओं का सीधे मूल कंणर से लिया गया कोई उत्गरिष्ट अनुवाद अभी तक सुलब नहीं है अक्का महादेवी पर बात करने के लिए हमारे साथ सुरी एचेस स्विप्रकास हैं स्विप्रकास जी कंणर के अत्यंत महत्तपून लेखा के आपने अक्का महादेवी और अन्य भक्ती कवियों का अंग्रेजी में अनुवाद भी किया है और आप अपनी कविता और थेटर दोनों के लिए साहित एकादमी और संगीत नाटक अकादमी दोनों के परसकारों से नवाजे जा चुके है इस समय स्विप्रकास जी जवारला लहरू उनिवर्सिटी के स्कूल आफ आर्ट सेंड एस्थेटिक्स के प्रफेसर है स्विप्रकास जी के बारे में एक बात और मैं बता दूँ और जिसका लाब हम हिंदी वालों को उठाना चाहिए असल में हिंदी में कविता पढ़ने की आप विर्ती की परंपरा लगवक समाप्त हो गई है जबके बांगला, कन्नल, मल्यालम ये ऐसी भासा हैं जिन में कविता अभी भी भी बहुत जोरदार ढंग से बहुत मारमेक और प्रभावी ढंग से पढ़ी जाती है इस कारिक्रम में मैं उम्मीद करूँगा और प्रारतना करूँगा स्विप्रकाज जी आपसे कि आप कुछ कविताओं की आप विर्ती भी हमें सुनाइए अब हम बात सुरू करते हैं अक्कमहादेवी के बारे में स्विप्रकाज जी आपका स्वागत है और बहुत धन्यवाद आपका इस कारिक्रम में आने के लिए सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे कि आपने अक्कमा देवी का अनवाद किया है और कवियों कभी किया है आपको ये अनवाद करने की जरूरत क्यों महसूस हूँ मुझसे पहले एके रामजन ने अक्मा देवी के कुछ वचनों का अनवाद किया था उनका जो वचनों का अनवाद की किताब जो है प्रकाशित हुई शायद सथर के आपस पास पे लेकिन मैं बच्पन से ये वचन साहित जिसका हिस्सा अक्मा देवी है उसको बच्पन से मैं पढ़ते आया था और रामा ने जिन्हें कुछ वचनों को ने चुनाता मुझे लगा और इससे भी अच्छे वचन है जिनको अनवाद करना है सोना केवल कमा देवी का बाकी दोगों का भी मैंने अनवाद किया वो भी मेरी किताब भी वो प्रिंद से प्रकाशित हुई एक पांट साल पहने क्यूंकि ये किताब जरा आप दिखाएंगे हम लोगों किताब हमारे दर्सपक भी इसको देख सके ये वो अनवाद की पुस्तग है जिसकी चर्चा से प्रकाशी कर रहे है जी और ये जो है एक वचनों का एक बहुत सुनर संग्र है कंदर में बहुत सारी प्रेणा इस अनवाद के इस संग्र से मैंने दिया है इसको संग्र इत की एक बहुत बुरे विद्वान थे हमारे वचन साहिते के तरका विशेशन ने एक कीरम नागराज करके वो दिवंगत हो गए उन्होंने इसको संपारण किया था रामानुजन जी जब उन्होंने अनवाद किया वो अनवाद अधिकतर इंग्लिश फ्रेंडली था उदाण के लिए आप जानते हैं हमारे बक्ती कवियों में वो सिगनेचर लाइन जो होता है एक नाम अकमादीवी का अंकितर कंणर में चन्ना मलीकारजुन मलीकारजुन श्रीशेल में जो शीमंदिर है उसकी देवता है जो तिलिंगों में एक है चन्ना का मतलब कंणर में सुन्दर लाल है लेकिन रामानुजन जी ने क्या किया लाइज वाइज जास्मिन इसा उन्होंने अनुवाद कर दिया अंग्रेजी में तो अच्छा लगता है सुन्ने में लेकिन मुझे लगा मूल में जो वो अर्थ है उसको यह पाटक तक नहीं पहुंचा पाया गए ऐसा अनुवाद क्योंकि हमारी परंपरा में सफेद जो है वो सुन्दर्था का संकेद नहीं माना जाता है सुन्दर्था से साजुड़ा हुआ है काला या लाल रंग तो एक मली का उसमें भी हमारा यहां एक लाल रंग का वो बोग रहोता है तो यह जो आपने का के सफेद संदर्था का प्रतीग नहीं माना जाता है लेकिन जैसे सरसोती की जो प्रार्थना हम लोग करते है या सुन्सकुट में मैं कंदर में मूल रहा हूँ अच्छा लोकसाहित हैं सफेद को अच्छा अफ्रतीख नहीं माना जाता है क्योंकि दूसरा जोग का नाम है ना कंदर प्रदेश में या किट कपड्न होता है काला आद्मी कपब्मा क्यमपब्मा लालवाली क्यमपड्ना विडी अपा कभी नहीं होता है बीडी का मतल सफेद, तो भो नहीं होता है, यह बहुत रुचक बाता आपना थी, एक मैं जब इस कारिक्रम के बारे में तैयारी कर रहा था, तो एक मित्र ने का है, अच्छा तो आप महदेवी बर्मा पर कारिक्रम करने जा रहें, यह उनका सवाल उनकी अपनी जानकारी या लेकिन मुझे इसमें एक व्यापकतर समस्या नजर आती है और चुके आप कन्नड के लेखा के इसलिए मैं आप से जानना चाहता हूं मुझे लगता है कि उत्तर और दक्षन के बीच में जो हमारी साहितिक और सांस्कृतिक परंपरा की जानकारी और संबाद है वो बहुत कम है और दिनो दिन कम होता जा रहा है यह बात कहते समें मुझे याद है मैं यह याद कर रहा हूं कि फिफ्टीज में मेरा भाई पर एक बहुती बहतरीन फिल्म तमिल में बनाई गई थी और जिसमें सुभू लक्ष्मी ने मीरा भाई काविने भी किया था और गीत भी गाये थी लेकिन पिछले कई वर्सों में मेरी ये प्रतीती बनी है स्विप्रकाश जी खासकर के उत्तर में दक्षिल भारत के साहित्य और उसकी परंपराओं के प्रतिये का अध्बोत किस्म का अवहिलना का अधासी इंता का या ज्यान का कि आपको भी ऐसा लगता है आप वर्सों से दिल्डी में रह रहे हैं तो आपकी राहे में जाना चाहुआ जबसे अंग्रेजी की भूमिका हमारा समाज में और संस्कृतियों चिक्षा में अधिक हो गया उसी समय ये देश-बाशाओं के बीच जो आदान-प्रदान चलता ये पिछले बीस-एक साल में बहुत ज्यादे होगा जी मुझे आपकी बास में बताया कवीर के बारे में ये चार-पांच बहुत अच्छी फिल्म कंदर में तिल्गों में अब नहीं हो रहा है मेरा इसका नेजी अनभव है मेरी पुस्तक जो है कवीर पर अकत कहनी प्रेम क उसका तेल्गों में अनवाद हुआ है और उसकी अनवाद की विवस्ता जो मेरे मित्र हैं हैदराबाद उनिवर्सिटी में फिलासफी के प्रोफेसर हैं रगुराम राजू तो उन्होंने मुझे एक मेल लिखा था जो मैं कभी भूल नहीं सकता क्योंकि अनवाद में तीन- ये भासाओं में परस पर अनवाद की इस्तिती दिनों दिन खत्म होती जा रही है ये कराब होती जा रही है ये तो बहुत खूस की बात है और ये भी सच है कि हमारे जो क्लैसिक्स जो है बद्धिकालीन मगेरा उनका भी अनवाद अभी तक नहीं हो पाया हिंदी में अभीर या बीरह का एक सबख पक हजो अभी तक अभी तक उपलब नहीं हैं एक सवाल और इन कवियों के परसंग में उठता है चाहे वह अ क्का महादेवी हो चाहे मीरावाई हो चाहे कवीर हो इनकी रचनाओं की प्रामानिक्ता का सवाल क्योंकि ये लिखित परंप्रा में यह लोग मौकिक परंपरा में हैं, तो मान लीजिए जैसे आपने बचन जो चुने अनवाद करने के लिए, यह रामानुजन ने चुने या कोई भी अनवादा क्या रिसर्च स्कॉलर, उसके सामने इनकी रचनाओं की प्रामानिकता का सवाल आता है, तो यह आप कैसे हल करते ह कि मतलब यह कविता सच्मुच अक्का महदेवी की है या नि यह तो सारे बक्ति साहिती में समस्या है तो ही तो मैंने का यह समस्या तो सभी जगे है, कि गुजरात में एक बहुत बड़े विद्वान थे, बक्ति और लोग साहिती के विद्वान, दिवंगत उनका नाम है परमपरां में वह फाइन इस टेक्स नहीं है, वह फ्लुएंट टेक्स है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन इसके बावजूद अक्मादीव का एक सिगनेचर जो है, एक फ्लेवर जो है, वह अलग है, स्वाद अलग है, मोखिक परमपरा में क्या होता है, कुछ चीजे बदल आपनेचर यह जाती है, और कुछ चीजे नहीं बदलती है, एक वाद की इदर उधर हो सकता है, एक शब इदर उधर हो सकता है. तो इसके बाद अक्का महादेवी ने निर्वस्त्र रहने का फैसला किया और उस तरह वो निर्वस्त्र रही, इस बात के बहुत पृत्थीकात्मा करत्वी हैं, यह सब है, इस तरह के नैतिक सहस के अलावा, बतौर कवी के, उनकी कविता में वो क्या चीज है जिसको आप उनक वाज़ा है, यह सब कष़ बाते हैं इन सब का अलग अलग विषिश स्वाथ है वे व्याजर के वचज़ों में इश्वर का सामाजिक स्वरूप प्रकट होता- लेकिन अकमादेवी में, सिर्फ अकमादेवी में इश्वर का एक संदर यात्मक स्वरू प्रकतुड़। संदर यात्मक और प्रेम पूल। मदूर। मदूर। प्रेम कई है क्योंकि कभी इसमें कठोरता भी बहुत है। वो इतना जैसे रोमैंटिक नहीं है। यह निर्वस्तता के बारे में आपने जो सवाल पूछा। यह तो आधिनिक लोगों के लिए बहुत रोचक लगता है। लेकिन प्राचीन और मद्य के भारत में कई दंगे महिला सादू होती थी। महिलाएं भी होती थी। यह जो पूरी कहानी जो है कि उसकी उसकी शादी एक राजा के साथ हुई थी। इस सब किम बनती है। इसमें कोई आईथियासिक सचाए नहीं है। महरत सामने सिर्फ उसका नाम है। उनका नाम है। उनकी रचना यह है। बाकी सब मिथक है। लोगों ने जेसे। लेकिन उन मिथकों के आधार पर ही लोग अक्कमादेवी से संबंध बनाते रहे हैं। संबंध बनाते रहे हैं। इसके वज़ेसे कुछ गंतिया भी हो गई है। क्योंकि feminist लोग सोचते हैं अक्कमादेवी टी। पर उन्ह अगमादी मेथ में लेकिन वे फिमिनिस्य नहीं थी कुछ लोग सोचते हैं और रेभीलूश्य ती कुछ और रहु दिए लिबें से रहु दो कुछ लोग सोचते हैं वो एक सुन्दर लाइंगिक कपिता लिखने वाले थी लेगे किता का अबश है, इसके बाद में कुछ और है, जो अक्मादी में का एक विसिच्चता है, इन सारी चीज़ों से बना हुआ है, लेकिन एक कुछ और है, जिसको हम डिफाइन नहीं कर सकते हैं, अगर ऐसे कभी लोग अमरत्तों को फ्राम्त करते हैं, इसके बारे में अबिज्ञान स्वाकुंतलाम का एक सुरोक याद आ रहा है, जिसमें ये वल्णन है कि दुस्वेंत्व श्वाकुंतला की पेंटिंग या इसकेज बना रहा है, और वो बनाता है और फिर आखिरकार कहता है, कि सारा लावर्ने जो मैंने देखा और जो सुंदर मैंने देखा उसे इस तस्वीर में उतारने की कोशिस की है लेकर उतार नहीं पाया क्योंकि वो जो सौंदर रहे हैं वो किंचित अन्वितम वो कोछ और ही है यहने वो जो तस्वीर में आप लापा रहे हैं उसके बाहर कहीं हैं आप ने चुके अनवात की हैं अक्क महादेवी के और मुझे पताए कि आप आप वृती भी बहुत अच्छी तरह करते हैं करते हैं मैं यह चांँगा कि आप हमारे दल्श्व कर ऐए और बैठे साथियों के लिए अपने प। ये वच्छनों में से किसी एक वच्छन का किसी एक वच्न की आप वरत्ति हमें सुनाए और उसका फिर अपने द्वारा किया गया अनुवार सुनाएं उसकी प्रिष्ठ हमुमी के बारे में बताएं क्योंके मुझे लगता है कि इस कारिक्रम के जरिए हमें अब दूसरी बहसाओं के कवियों और साहितिकारों के बारे में जानने का भी आउसर मिलना चाहिए के सुनिए एकमादीवके प्रसिद्वचन है। चिली मिली चिली मिली यें दोध म껏 गडी रह न 만들어 डीवै कार रह न neck अप कोगिन दिव पानर आ न दिवॉ कार रह न यरगी बंदाडुव तुम्दि गलिर आ, दीविकाणिरे, दीविकाणिरे दिविल गेख्वर शुने अधियलों, दीविकाणिरे, दीविकाणिरे यन्नोल यचन्नम अंद्रीकार्जुन, देव यud Buenos Anew Also आने, deव शहर स्वादि मुद अछीनिविकाणिरे नीवी हेली रे, नीवी हेली रे, इसकानवाद जो मैंने किया, अंग्रेजी में, You chirping parrots, do you know, do you know? You swans playing on lakes, do you know, do you know? You coral birds singing aloud, do you know, do you know? You bees swooping and swooping, do you know, do you know? You peacocks playing in hills and caves, do you know, do you know? If you know where is my lord, chanamalikajana, please tell me, won't you? इसकानुई जो मैंने इसकानुई जो मैंने इसमें क्या है? इस समवाद आतमक है. इस समवाद कभी-कभी खुद के साथ होता है, इश्वर के साथ होता है, दोस्त के साथ, दुष्मन के साथ. इदर देखिए, संवाद कर रही है, प्रकृति की सारे जीव जड़ के साथ सिप्रकाई जी मुझे लगता है ये बहुत रोचक बात की और आप धिहान दिला रहे हैं मुझे लगता है कि सारी की सारी भक्ति कविता संवाद आत्म के आम तोर से अक्का महलेगी की तरना बताना चाहता हूँ जी का अनुवाद में उसकी संवाद आत्मकता कम हो गया है इसलिए क्योंकि उनका जो मॉडल था कविता की भाषा जो उनका एक मॉरल था वो पेंटेंपर बिटिश पोईती थी एक वो स्वाद आत्मक बद गया था यह यह इसी तरह कि आलोचना कविर के जो टैगोर ने अनवाद की है उनकी भी किनी और जैसे मैं याद कर रहा था कि मेरा भाई हो या कविर हो उनके यहां यह वह संवाद आत्मकता है कविर की लगबग हर कविता है वो किसी ना किसी को सुनो भई सादू कघ कभी है और मिरा के भी भी रहाना खाल ओर दो अंं संबादातमकता है आपकी बहुतने में तो है ही कम से कम यह केवाल महीं ऐ हह यह क्यों अप्छक्ष अच्छनों में यह पूछ कुछ बहुत कराबी है, लेकिन जो अच्छे वचनकार, अच्छे वचनकार का मतलब है, जिनका वचन हमारी स्पूति में रह जाते हैं, उनकी निशनाओं में इस पश्च्रूप से समवाद आत्मकता है, एक और सवाल और भक्ती कविता जिस बात के लिए जानी जाती है, कबी कबीर की कविता अगर मुझसे कोई कहें, तुम्हें यही कौँगा कि वो भीतर भाहर सबद निरंतर की कविता है, ना भीतर की उपेक्चा है, ना बाहर की उपेक्चा है, अक्का महादेवी के परसंग में क्या हमारे सामने ऐसे भी वचन हैं, जिनमें तत्कालीन सामाजिक या माननेताओं की बहुत मुखर रूप से अलोचना की गई है। सीधे सीधे रेजेक्ट किया हूँ चीजों को। यह सच्छा है, एकमादेवी में वो सामा जी कहता उतना नहे जितना कबीर में है। वही सामाजी कहता तो मस्मन्ना का वचन में है। प्रशन में मादेवी टो में आवदारणा क्यून में मिष्टिजम किया है। यह सीधे मिष्टिजम का वी जो एक सोसल डाइमेंचन होता है। जैसे मिसाल के तौरपर मेरा बाइ के यहां उस तरह की सीधी सीधी सामाजी का लुचना नहीं। लेकिन जो कुछ वो और कह रही है। फिए उसे असमें सामाजेख माननता Believe An यहां उसमें सामाजेख माननता के प्रतिया कि बहर अवहलना नहेते है जासे राणा-जी मने बधणनामी और मिलागे मिलागे क्यो है निंदो चाहे कोई बिंदो चलूंगी चाह लनूट की राना जी मने बदनामी इलागे मीठी तो यहां बहुत इस प्रश्टूप से कहा रहा है कि जो भी माननेताई हैं उनके आधार पर कोई मेरी तारीफ करेगा कोई मुझे जो चाहें कोई मेरी नंदा करेगा मुझे परवा निए इस तरह की सीजते होगी यह पुरुष्ष प्रदान्ता का वीलोद है कमादी कर चाहँ ने मेरी तार्श्ट पर श्योगी के साबने ओिए योगी के रूपने रूपने अगे लेकिन उसी बाया योगी निकेस सहाब दे पुरुष का रूप के आगा। फो अधिक तर बक्ति सायथे ने अध्याचमिक सायथे में माया को स्त्री लिंग बनाया गया है लेकिन अक्वादेव इसके यह बोट महत्पूर्वन है ह sagte σ Cleveland वाज्ञ ह भकती यह गई है किता लहें है लेकिन AK réalité आप जो बतारें बहुत महत्त पूर्ल के उनके हैं सौभा एक रूप माया की अधरन फना पुरुस रूपमे और अख्वादी बी फ्रॉज पुरान嫁ा ऩर सब को न करती है बचहно23 गूचित sc यह हुआ शाम क्या है जरेको रिद्फ विद्फ यह तका रिड्व है। इसको तुम क्या हो ईसको तुम कारा हुई। अक्ता नित्ता हरिवा बनादा शिरवाने जो मन इधर बटकता है अगर तुम उस मन का सिर काटोगे बच्च बरिये वाइद गोगे चंदमाली काचना तुम चंदमाली काचन को शुद्ध रूप में और ये परंजोति स्वरूप में तुम देख सकते हैं इस समय के कंणड भास्वी समाज में मेरा यानुमान है जो थोड़ा बहुत काम मैंने बख्ती साहिती पर किया है कि जो तथाकते निरक्षर लोग है या कम पढ़े लेखे लोग है मेरा अनुमान है कि उनके बीच एकका महादेवी के बचान भी भी लोग करिये हों न सही करा हूं या गलत बताया मैं बताओं लेकिन जो पढ़े लेखे लोग हैं क्या उनके विजबी एकका महादेवी अब बाकी बची है या धिरे धिरे समाप्त होगी देखिए कंद वच्टों का इतिहास कुछ अलग है यह वच्टों का रचना हुई बाराईवी सवधी में लेकिन वोखिक परमपरा में थी जी विजे नगागा सामराज के समय में जब प्रोड़ी देवरा सामराट थे उस समय उनोंने इस परमपरा की अनियायं को राजाश्राइप रदाद किया उस सारे वच्टों को इनोंने संकलित करने लगे जो लोग इसको संकलित किये वो उंचे जाती के थे वो पुरुष प्रदानता कमाने मले थे सारे वच्टों का किया उनोंने अक्मादयू को बिलाया लेकिन जो स्थान अक्मादयू को देना था वो नहीं दिया गया अक्मादयू को बनाएगा और बाद मे इसका प्रभावी लोग है, इसका प्रभाव फेलने लगा, तो एक उस्परमपरा खड़ित हो इसलिए अतना प्रसिदी है, जैसे मीरा है, कि नाटिक मेरा दूसरा सवाल था, आक महादेवी के वारे में आपने बहुत सही का और ये उस समय की इस्तितियों में बहुतों के साथ हुआ है, कि उनको वो जगे नहीं मिली या उनको आशिये पर कर दिया गया, मेरा सवाल ये था, कि जैसे मिसाल के तौर पर मैं अगर अपने हिंदी छेक्ति की बात करूं, तो यह मैं तथ्धि के रूप में कह सकता हूं, कि हिंदी छेक्ति में जो तथ्धा कथित गैर जाते हैं, कहीना कहीं आप अपनी जो देश भासा कावी की परंपरा है, उससे कटते चले जाती है, यह हिंदी के बारे में सचे, मैं यह जानना चाहता हूं कि क्या ऐसी इस तथी कंदर के बारे में कुछ संत जो है, जिसे बासमधना अल्हमा प्रूम एको संत थे, सर्वगन और एक शिशनार शिरीव साफ यह बहुत जन जनीत है, लेकिन अक्मादेवी का असर उतना नहीं पड़ा, क्योंकि वचन वागमाई को लेकर इनों ने एक मित को बनाया, उसमें उनका स्ताम किया गया था, लेकिन अब बड़े-बड़े संगीत का, उनली का जिन मनसु जह सं क्या एवा लोगों के बीच में अक्मादेवी लोकप्रिये हो रही हैं? उनकी आदर्श के रूप में हैं, ये बहुती सुखद संवाद आपने दिया, इसके लिए आपका धन्यवाद, अब हम रुकते एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद, हर बार की तरह इस बार भी, यहां मौजूद, जो हमारे अध्यापक और चात्र और नौजवान साथी हैं आपका महादेवी और कंणर भक्ती साहित्ती के बारे में स्विप्रकाजी से बात करेंगे, मिलते हैं ब्रेक के बाद, तो महादेवी कहती है, मैं बाहर के रूप में मैं अवरत हूँ, दिल से मैं पुरिश हूँ, स्वागत है ब्रेक के बाद आपका बात कर रहे हैं हम लोग अक्का महादेवी के बारे में और हमारे साथ हैं सुरी एचेस स्विप्रकास, कंणल के लेखा कर प्रोफेसर, इस हिस्थे में हमारे यहां बैठे हुए साथ ही स्विप्रकास जी से बात करेंगे अक्का महादेव जी आपका सवाल शिर्प्रकाश्टी में आप से पोछना चाहूंगे आपने बात की कि अक्का महादीरीजी ने 12 सदी में जो है वो पुरुष प्रधानता के विरुद जो है वो टिपनी करने का साहस किया वेध पुलानों की अभिलना भी कही उनके विरुद भी कहने का साहस कि और आपने ये बात भी कही कि आज की युवा वर्ग में स्पेशली जो है युवतियों में जो है वो एक आदर्श की रूप में जाने जाती है तुम ये चहना चाहते हूं ये आपसे पोछना चाहूंगी क्या बारवी सदी में जो नारिश रशक्तिकरण की बात जो हम आज कर नारिश रशक्तिकरण की अलग जो है वो अक्का महादेवी जी ने जलाई क्या ये कहना सही नहीं होगा वो ये पूछ रही है कि बार्वी सदी में क्या हम ये कह सकते हैं कि अक्का महादेवी ने एक तरह के वोमेन एमपावर्मेंट की शुरूआद की इसमें आबशिक सत्य है लेकिन महिला का सबली करण अकमादिव का उद्धिश नहीं था आध्यात्मिक विकास के लिए एबी एक सीड़ी थी लेकिन आजकल जो महिला सबली करण की बात हो रही है वो केवल महिला की विमोचना की दृष्टी से वे बात कह रहे हैं तो दोनों की लोग दृष्टी में बहुत अंतर है लेकिन इमाद ताहूं की अकमादिव में इसका एक अर्श है आप वे सब्सक्राण जी और वाइदावे मित्रों वे मोचना कार्थ होता है मुक्ती लिब्रेशन जी सर मेरा प्रशन है कि आज पहली वार हमें ये जानने का मौका मिला कि जैसा यहां कबीर ने कहा या मीरा ने कहा वैसा वैसा ही कुछ कंणड में या तेलगू में कहा गया और जहां तक अक्का महदेवी की बात है तो ये कहा जा सकता है उनके वचनों के द्वारा जो उन्होंने रिलिजियस रूप में कहे या रेवलूशनरी रूप में कहे कि उन्हों काफी प्रोग्रेसिव थे पर मेरा सवाल ये है कि जिस तरह आज एक इंटेलेक्चुलिजम पे एक बड़ा अटैक भी है और एक इंटेलेक्चुल क्लास भी एक जो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुल्स मैं कह सकता हूँ कि ये जो प्रोग्रेसिव इजम पे बारवी सदी में जो अटेक्च था वो तो शायद उस जमाने में कह भी पाए पर इतनी सटीक्ता के साथ वेद पुरान या इन चीजों को अटेक्च करना अटेक्च तो नहीं कहा जा सकता है इनको क्रिटिकली एनलाईज करना और ये कह देना कि ये कुछ मात्र तो ठीक है पर ये सब कुछ नहीं है इससे आगे भी कुछ है तो मैं ये जानना चाहूँगा कि वो अपने जमाने में जो उन्होंने प्रोग्रेसिविजम दिखाया और आज के जमाने में जो प्रोग्रेसिव लोगों के ऊपर एक तरह का अटेक्च है उसको आप किस तरह से देखते हैं दोने में कुछ सामियत आया है बहुत अंतर भी है एक महत्वपूर्ण अंतर ये लगता है मुझे की बारवी सदी के सद्धों ने लोगों के साथ सम्वाद करने के लिए एक निशित और सपस्ट बाशा को उनों ने रचाया था एक माध्यम को उनों ने बनाया था आज के दो बुद्धी जी वी वर्ग हदिकतर अंग्रेजी में बोलते हैं और लोगों के साथ एक सब एक माध्यम को संपर्क करने के लिए उनका दिल चूने के लिए एक संपर्क वाशा उनों ने अभी तक नहीं बनाया कुछ प्रसिद लेकर को चोड़ कर ये क्योंकि जो लोग बुद्धी ओंके खिलाफ ये हमला कर रहे हैं वो तो बुद्धी के विरोदी हैं लेकि बुद्धी जी लोग सो कुछ सची बात कह रहे हैं लेकि वो लोगों तक पोंच नहीं पारा हैं क्योंकि इतना क्रिस्ट बाशावे वो बोलते हैं आब आज में तक ओड़ पोच्छी देए इसमें सिप्रकाच जी माफ की जीएगा आपकी बात बिलकुल सही है और कई बुद्धी जीवियों का समवाद आपस में ही होता है प्रीचिंग टुदी कनवर्टेड लेकिन उसके बुद्धी जीवियों के पास वो ताकत नहीं है उस तरह की ताकत नहीं है जितनी बुद्धी विरुदियों के पास से इसलिए उसको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए यह बात करते समय अगला सवाल आप पूचिए सर मेरा सवाल आप सी यह है कि कि कंड़ में और वी तो स अगर रहे हूंगे तो आपने इनहीं हमादीवी को क्यो logos क चुना और इनकी रचनाओं को कुछ चुनानौबाद के लिए इसलिए कि जो काभी सवें में अग्र ब्लीऄ हैं उसतक किसी और में नहीं है इसलिए और अख्मादेवी की बाशा जो है अगर जो भी कदर बाशा को जानते है उनका वचनों को सुद कर गर उसका दिल नहीं पिंगलेगा को इंसा दियों पत्तर है हम लोग कंणल भासा नहीं जानते हैं लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि नात संदर से कुछ हमारा भी दिल पे गल सकता है इसलिए एक वचनाप सुनाइश्ट अख्याँ अक्केडवा अक्केडवा नानुंद कनसकंटे नानुंद कनसकंटे चित्क चित्क सूली पल गोरवण अक्कीलबार नानुंद कन्दे ना ला ला अक्कीडवा कडवा टिंगी नाकाई कन्दे ना कर दो हुआं मिक्कीवीरी होना ला चन्न मलीकाज कहएगें लोग्टे नाईवा इसको काद्ध मानसूर झी ने गाया है यूटूब मेआप सुन सकतें अकमान आईएपन को किन्स वह को बहुन मोहन राग में एंद थक गाया है वहई सुद्द तर Χाज जए लंग देखा है सुदो कर देखा मցग देखा को दी तुंद दी मैंनेक सफना देखी रे अशित मिली के देखा तो मघए लुचत द॥ाया हैंह। अभ जब मैं उसका हाथ में पकड़ा, सारे सीमाओं के बाहर उसने मुझे ले गया, सुनो दीदी, सुनो दीदी, वाँ, जब मैं चन्दा मलिकारजुन को सपने में जब मैं देखा, मेरे आंग पुल गए, वाँ, क्या बात, वाँ जब मैं चन्दा मलिकारजुन को समभुदीद किया हो लो में? देखिए, हर एक वचनकार, वसारे शिव बगते हैं, लेकिन शिव का एक अनेक सवरूप होता है, जैसे पहारों में शिव जी के कई मंदिर होते हैं, बिल्ले शिर महादेवे, केदार शिवरे, हर एक गाह में एक नाप सिर्ज मान जाते हैं, जो चन्दा मलिकारजुन को जो मेरा परशन है आप से, जैसे कि यहां पे मूल भूत्स जो प्रशन है, अधयात्मिक्ता से ही जुड़ा हुआ है, तो जैसे पुरुष प्रधान ता कि आपने भी बात करें, तो जहां पे हम तो बुद्ध पुरुष की तो वात करते हैं, तो क्या आप अक्का महादेवी को महिला के रूप में देखना चाहत पसंद करते हैं किस रूप में बुद्ध महिला महिला बुद्ध जी महिला महिला बुद्ध अफीमेल बुद्ध नहीं पिसन ही होता है अकमादिवी कहती है मैं बाहर के रूप में मैं अवरत हूँ दिल से में पूरुषू। वो कियती है, शिवजी को भी सवाल करती है, जाल चेहा है, कामारी एक लिद नहीं अब सवानी नहीं नहीं इंदा। मैंने उस कामारी को में जीता। सोब अरही नहीं नहीं आफ पनोवाः। वो मेरे गुलाम है। तुम आदेश दो, उसको इधर लेकर आओगा मैं। अतिकामी चंद्राइब, वो तो अतिकामी है। उसके साथ मैंने ऐसा संबोक किया। वो बर्बाद हो गया। तो एक एक पौरुष भी उसमें है। उसका अंकित जो है। इसको इधर देखना पड़ेगा। ऑखनेति मनली का भ्यूरुड, शोमिय है। शोमिय हैर्जू, महााभारत का वीर, अर॥ज थि अर्जती अरजः पातोधन तर reviewing यह कोई। वीर है, जो पुरूष का वरता, जारी खंए, शिव महाबारत का व्यूरुद । अधीट है और हां मेरा नाम हिरवानी ठाकूर है आपने एक बार नोट की कि जो महादेवी जी है वो बेदों को पुराणों को नहीं मानती उनका खंडन करती थी तो माना चाता है कि आस्तिक्ता से नास्तिक्ता परता होती हैs तो मादेवी जी का जो अध्यात्मिक्ता थी, वो किस तरह की थी, उसका अधार क्या था, उनकी जो अध्यात्मिक्ता थी, वो बैदिक से भिन थी, या फिर उसकी तरह ही थी, और उनका जो अध्यात्मिक्ता का रूप था, वो सकार था या निराकार था, मैं ये जाना चाम है वार्य बच्छन कारों ने कहते है यह तो ऐसा एक सपना है जिसको एक मासुम बच्छा देखता है उसका बता नहीं पाएगा यह गुंगे का गुड़ है जो इसके बारे में बहुत बात करता है उसको नहीं जानता है तो अकमा दिवी कि दृष्टी जो है नवेद पर है स्वानु भाव पर है आखर वेदों कादार क्या है शृति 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 कादार क्या है शृति एक चीज बताईए एक बात एक ध्यानाई में बात आपकी बीच में काट रहू हूं यह अन्भॉप मंदपम जो संस्था थी इसका क्या रोल था समाज यह भी एक जैजनित भी अधिक जब भी तक है शृति नहीं लगता है एक एथिहासिक घटाथी गटनाती अन्भॉप मंदपम जैसे कोई चीज देने वो इस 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 कलपना को लाया हो चौदवी सदी में विजैनगर साम यह संकलन कारोन अच्छ इसका इसी इसका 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 और कोई किन सामाजिक वर्गों में अख्का महादेवी अधिक अधिक तर युवा लोगों में, बहिलाओं में, दलितों में, पिछले जाती की लोगों पे बीच और कोई सवाल? मेरा आपसे यह प्रेशन है कि अक्का महादेवी की जो भक्ति कविताएं वो काफी समय से चलिया रहे हैं और वो पड़ी भी जाती है, बट वो जो समकालीन कविताएं होती है, वो बहुत कम लोग पड़ते हैं, ऐसा क्यों? क्योंकि बद्योगे बक्ति साहिते में समकालीन साहिते से ज्यादा सार्वक कालीमता है, इसलिए बहुत बढ़ी है, आपको कोई सवाल पूछना है? मेरा नाम सुमन कुमार सिना है, मैं सर यही पूछना चाहता हूं कि जो उत्तर भारतिया भक्ति काल थे और डक्षिन भारत की उसमें मौलिक अंतर क्या है, अगर यह मौलिक अंतर है, तो कोई ऐसा कवी हैं जिन्होंने इन दोनों को मतलब इसे जो अंतर था, उनको पाटने क अंतर था, बिल्कुल, बिल्कुल, दक्षिन तमिलनारिय से शुरू हूँ अचर तक पोच पहल गया, और उत्तर से दुबारा दक्षिन में आया, तो लोग कहता है किसी सामराजी ने आदिनिक पूरी यूग में भारत को इकच्चा नहीं किया, लेकिन भक्ति संस्कृति नह किया, आगे हम अगर इस बात को याद करें, जो आप बात कह रहे हैं, तो असमिया में संकर्दीव से लेकर के सिंध में सुखा लतीव तक है, और कस Михीर में लंदेश से लेकर तके आपके तमिल में नाइनार और आलवार संतों तरक अंडाल और अक्का मादेवी की अमलोग बात करी रहे हैं असल में जो सवाल ये पूछ रहे हैं उसको मैं थोड़े दूसरे दंग से पूछना चाहता हूँ बावजूद इसके, और ये भक्ति एक अखिल भारथिया संस्कूर्तिक भास्वा है या संस्कूर्तिक मुहावरा है में चेकतरों में उसकी विशुष्टताइबी नहीं है मिसाल के तवरपर, कंनल की अपनी कोई भिशुष्टा है बीर सहेव, जो कन्नड का अपना सहेव, उत्तर में भक्ती आंदोलन में सहेव मत इतना प्रभावसाली नहीं है, उत्तर में बैसलों मत है, सूफी प्रभाव है, सहेव भक्ती उत्तर में इतनी प्रभावसाली नहीं है, जितनी की एक तरफ कस्मीर में, दूसरी तरफ करनाटका में तो इस सवाल को इस तरह पूछा जा सकता है कि कंणर भक्ति आंदोलन की ऐसी स्पेसिफिक विसेस्ताइं आपको क्या लगती हैं जो संभवते अन्य भासाओं में ना हो जिस मात्रा में यह सब्वादात्मकात्ता जो है और जिस मात्रा में संप्रदायों का खंडन है हग ऊस मक्ति नकमें मुझे द्सें रहे कि मत्री सहीति बाख और कणर में तीट भारा यंथ्य है एक तो ये विरिश वी ने वचनकारों का है एक वैश्नवसंतों का है वैश्नासान्वसंत कर जैसे वह सगुडभक्ति उतर बाद में यह जैनों का है कंणर में Masters Dal जैनों के mef एक एक वहाँ पूर हा जाता है कंदर में अठारावी उदिसी सदी में कम से कम चार सो के भी लोग है हर जात के इतमें बहुत सबसे श्रेश्ट करिए एक शिष्णाच शरीफ सब जो है आज भी बहुत लोग प्री है कंदाटिक में यह तीद दारा है और ती लोग का बहुति और अद्वायत इसका अवदूद परंपरा का एक संबिलद एक समस्कुति बद गई हुदा है उद रचनकारों का हम कहते है तत्व पदकार तत्व एक कंदर की दिर्गुट दिर्गुट भक्ति परंपरा कही है और यह अठार्वी आठार्वी से अभी जीवी ते गवा तत्व से ऑपरंपरा उस्याप अमाला नहीं यह रख तूरम टि की परंपरा जो है कि वाल खमर बदे लिखन लिखतंग झाल कर 126 05 वटimm डिडीरतंग दोग कि दिविट destudo क का मामला नहीं यह आज भी लोग लोग वन्त्ती की लीट लिखते लिखे लिखते हैं वह वाइट इंटरिस्टन और कोई प्रस्मोंय और कोई सवाव हाई यहाई मेरा नाम रिना सोनी और मैं पूछना चाहिश लो हमपा लुछन एक्षि विटा फैर बहुट भगवान पर शुच्छी के विटा तो आज गल किसमाजमे इसका क्या लाभ है लाभ बढ़ान पर वरोसा करने से आज कल क्याला हुआ हला के देखिए आपने ये नोट किया होगा कि दुनिया भर में भगवान और धर्म का मामला इस समें जितना प्रचंड है उतना साइद का महादेवी के जमाने में विनी रहा होगा इतने बाबा इतने साधू इतने बड़े हमने देखा है तो विश्वास करो हैं अब संद के बिनी कहते हैं शायद हमने देखा है शायद तुम भी देख सकते हो और केवल हमारे कहें पर विश्वास मत करो था तुम स्वादो भव में दून बाड़े नहीं लेकन उनका सवाल ये था अकिस तरह की चीजह को वो प्रचट आवाज जो कहते है मैं देखा है मैं जो बोलगा तुम करो उसको बिटाने के लिए इस भक्ति का अधियाद अवश्याज और कोई प्रस्ण आपका नाम बताईए मेरा नम सनी वर्मा मेरा प्रशन आप सही है सर कि अक्का महाजेबी के जीवन में ऐसी कौन सी खटना रही कि वो शीब बक्ति को और मुड़ी अधिये उसके जीवन के बारे मेरे पास कोई जानकारी नहीं है कुछ दब कताये लेजिंड्स है उसके दूआ अधसार उनके शादी एक राजा के साथ होगी थी और अखमादी राजा के साथ शादी करना नहीं कहती थी तो उसनों बोला कि पुजा पाट करती थी उस समय वो बीच में आने लगा तो उसने वचन बंग गिया उसी शनक महादेवी अपता सारे कपड़े वुंतार के सणक पर आ गई यह दंद कता है यह इतिहास है कि ने किसी को नहीं पता कोई सवाल आजा पूछ लिजी आज महादेवी की कविताओन में रहसे वाद कोही न कोई रूप हमेशा द्रिष्टी गतkin कित अगल्छ does video क सव इस अंगिच क कॉछ सवगः का कौन सा रूप द्रिष्टी कि दृष्टぅ लिए लिव इस त्रिष्टी के लिए ières अनुभाद के लिए एक अलग शम्थ है उसको अनुभाव कियते है, अनुभाव सब को होता है, लेकिन अनुभाव केवल अनुभावियों को होता है, तो अनुभाव जो है, उसकी व्याख्या, जो मचिन के व्यों करते है, रहस्वाइब से कहीं बहतर सब्दें अन्वहाओ क्योंकि इसका समन महावाओ से जुरा है यह बहतर सब्दें कहीं बहतर लेकिन अन्वहाओ निदी में क्या है वो नाटिश शहस्ने में कुछ और के लुग बहुद हो जाते हैं सौंदरी है लेकिन वो अंत्रपोमाफिक बदिश्यरूपी दई है वो सर्वव्यापी सुंदरता जो बिजली में आस्मानों में सितारे में हैं फुलों में है पर कृत्वी में इश्वर को दूड़ती है धन्यवाद सिर्प्रकाश जी बहुत अच्छा लगा आप से बात करके अका मादेवी के बारे में और मुझे उम्मीद है कि कारिक्रम आपको अच्छा लगा होगा इस पर टिपडियों के लिए सुझावों के लिए आपका स्वागत है आप हमारे फेस्बुक पेज पर या हमा अगले हफते फिर किसी किताब पर बात करने के लिए आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए जाज़त दीजिए धन्यवाद आप देखते रहिए राजेसवा टीवी किसके लिए सिर्वाब कर्ही में हमारे भी तब से झाले हैं